नमस्ते दोस्तों वल्कम बैक टो मैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं रश्में दोस्तों अभी जो आप वीडियो में देख रहे हैं आपको ये कैसा लग रहा है क्यों है ने बीटिफल दोस्तों इसको केरते हैं रश्यान डॉल इसको नेस्टिंग डॉल भी कहा जता है और आपको सुनकर ताज्यूफ होगा कि इसको हमने खरीदा नहीं बलकि घर के ही कुछ बेकार सामान से हमने इसको बनाया है और पिछले वीडियो की तरह ही मैं आपको गैरेंटी देती हूं इस तरह का वीडियो आपने पहले कभी नही करते हैं सबसे पहले दोस्तों यह है वही पेपर क्ले जो कि मैंने घर पर ही बनाया है और अगर आपको यह रेसिपी चाहिए तो मुझे आप कॉमेंट करें या फिर आप चाहिए तो यूट्यूब में अनदर वीडियो बहुत सारे आवलेबल हैं वह भी आप देख सकते हैं अगर इसमें से कोई बिट आउट हो आप मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं सबसे पहले आप देख सकते हैं यहां पर मैं यह बड़ा वाले लीडिय बॉल्ब का यूज़ कर रही हूं जो आल्रडी फ्यूज है सबसे पहले इसके उपर में थोड़ा थोड़ा फेबिकॉल लगाऊंगी उसके बाद ही थोड़ा थोड़ा करके ही पेपर क्ले इसमें लगाती जाऊंगी फेबिकॉल का यूज़ में इसलिए कर रही हूं ताकि जो पेपर क्ले है वो हमारे बल्ब के उपर अच्छे से स्ट बल्ब को आज बेस यूज़ करके इसके उपर पेपर क्ले लगा कर इस बेस को कोट कर रहे हैं पूरी तरह से हमारा स्टेप रेडी होने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा पानी लगा कर इसको प्लेन करते जाएंगे दूस्तों यह वीडियो काफी लंबा हो रहा था इसलिए जितना हो सके मैंने इसको फास्ट फॉर्वाड मोशन में दिखाया है लेकिन आप इसको धीरे-धीरे हलकी हाथ से अपना टाइम लेके करें मैं यहां पर तीन साइज के डॉल बना रहे हूं छोटे से बड़े तक तो इसलिए यहां पर मैं इस तरह के जीरो लाइट बल्ब का यूज़ कर रहे हूं जो की हमारे पास तो होती है इसको भी हम पेपर क्लेक के मदद से सेप देंगे तो इस से चोटे के लिए मेरे पास इस तरह को कोई बल्ब नहीं था इसलिए मैं इस तरह की जो गुड़ नाइट आते हैं उसके रिफिल के ओपर यह ढकल लगा होता है तो इसका यूज़ मैं कर रहे हूं वान सेगेन हम यहां पर वेस्चेस का ही रिउस कर रहे हैं सबसे पहले आप यह धान में रखें जब आप इसको सेब दे रहे हैं तो इसके दोनों आपोजिट साइट फ्लाट लगबग होने चाहिए ताकि इसका जो फ्रेंट वाला फेस वाला पार्ट और बैक वाला पार्ट वो धोड़ा फ्लाट रहे हैं और हम इसमें सेब दे हैं अगर आपको लग रहा है कि आपके हाथ से पूरा प्लेट नहीं हो रहा है तो आप यहां पर यूज़ां रूपाइप कर सकते हैं और फिर कोई भी प्लेन चीज़ कर सकते हैं इसका बेस रेडी होने के बाद इसको आप चब्विस घंटे के लिए धूप में जरूर करने के बाद हमें यहां पर फेपी कॉल और फाइप से मिन का पेस ले रहे हूं इसको आप हमारे बेस के उपर पुरा लगाएं बीच पीच में आप इसको सुखने के लिए छोड़ दें एक्चुली यही टाइम है जब आप अगर इसमें कोई भी मिस्टेक किये होंगे सेप इसदेट में तो यहां पर आप करेक्शन कर सकते हैं कहीं पर घटा सकते हैं यहां फिर बढा सकते हैं यह स्टेप हो जाने के बाद इसको भी हम कुछ घंटों के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे आप इस प्रोईंग को step by step follow करते जाएं और इसको बनाते जाएं कर दोबा पाते जाएं गल सबांदी ऑनाते जाएं परस्टान हो बलाएं में पर्रै से लिए सेते हैं किसे ल guerre सही थे उताएं और रहाप्ल गती, भी में रखें को खाएंक ।लेवे माय भाएं गल, आनाते भी ।orf how यह सेते हैं नाव अनदर फॉन पार्ट पेंटिंग दोस्तों पेंटिंग बच्चों को बहुत पसंद आते हैं पेंटिंग बहुत ही मज़ेदार होते हैं कलरफूल होते हैं सबसे पहले यहां पर मैं इनकी जो ड्रेस है वो ब्लू और रेट के कम्बिनेशन में ले रही हूं आप मुझे एकदम एग्जाक्ली फॉलो कर सकते हैं या फिर आप अपने मर्जी के कोई विकलर कम्बिनेशन ले सकते हैं या पर मैं दो तरह के पेंटिंग ब्रेस का यूज कर रही हूं एक ही राउंड और एक ही पॉइंटेड वाला पॉइंटेड वाला जो ब्रेस है इसको हम यूज क करके इसमें बारिकी से सेप प्ला सकते हैं उसको सफाई से कर सकते हैं दोस्तों रस्यान डॉल के जो फेस और हाथ का जो पार्ट है उसको कलर करने के लिए मेरे पास कोई कलर नहीं था तो फिर इसमें हम और एक कलर का मिक्स और मैच कर रहे हूं मैं यहां पर हुआइट कलर में एकदम थोड़ा सा ओरेंज कलर आर्प करें हूं ताकि मैं अपने रिक्वाइड के हिसाब से कलर पासको कर दो झाले की नहीं थाफ़ाव का रचाना फासकी बड़ा़ चलिफ में लाईं पासकी अवावड़ाव के लावड़ के पासकी को पासकी है बाहता आर कम पासकी है कर दो कर दो कर दो कि मैं इसके फेस को आउटलाइन करने के लिए इस तरह के स्केच पेन का यूज़ कर रही हूं आप चाहे तो विसी पॉइंटेट ब्रेस के माध्यम से अगर आपके पास ब्लाक कलर है तो उसके मदद से भी आप इसको आउटलाइन कर सकते लेकिन स्केच के मदद से फोड़ा से रेड कलर मिला कर पिंक कलर बना दी हूं एंड लास्टली आउटलाइन जी हम आउटलाइन करने के बाद हमारा यह जो पूरा डॉल है एक दम पॉर्फेटली रेडी हो जाएगा इस तरह से हम पूरे तीनों डॉल को रेडी कर लेंगे तोस्तों मेरा यह यूनिक और ब्यूटिफुल सा आइडिया आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए अगर यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें इसे तरह के क्रेटिव वीडियो और देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे और सब्सक्राइब के बगल में लगे बेल आइकन को जरूर दबाए मेरे श्मी आपसे मिलती हो मेरे अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखे घर में रहे सुरक्षित रहे सतर्क रहे थैंक्स फॉर वोचिंग